नमस्कार दोस्तों, हाली में भारत के गुजरात में हमें एक बहुत बड़ा हाथसा देखने को मिला जो कि था वहाँ के एक पैडी स्टेंज सस्पेंशन ब्रिज का यानि कि जूला पुल का ये पुल करीबन 137 साल पुराना था और हाली में इसकी मरम्मद हुई थी लेकिन फिर भी ये तूट गया और करीबन 141 लोगों ने इसमें अपनी जान गवाई और आपको पता दें कि इंडिया में बहुत जादा पैडी स्टेंज सस्पेंशन टाइप के ब्रिज है नहीं लेकिन इस घटना के बाद नेपाल को सोचने की ज़रूर पड़ गई क्योंकि नेपाल में है करीबन 9,767 सस्पेंशन टाइप के ब्रिज और ये अपने आप में एक बहुत बड़ा नंबर है साथी एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी भी है क्योंकि करीबन 10,000 तक की पैड़ी स्टेंश सस्पेंशन टाइप ब्रिज यानि की जूला पुल नेपाल में वर्किंग है और चल रहे है तो नेपाल के लिए जितने ही ताद जरूरी है उतने ही सवाल भी उठने लगए इन पर और इस हादसे के बाद कही न कहीं आखे खुली है कि इन ब्रिजेस के बारे में भी सोचना चाहिए क्योंकि इन सस्पेंशन ब्रिज के जरीए बहुत सारे नेपालियों का रोज का आना जाना है या फिर इनकी कैसी हालत है इन सब चीजों पर सवाल तो उठने लगे हैं और ये सवाल उठना भी बहुत जादा जरूरी है कि इस पर नेपाल में क्या चल रहा है साथी क्या ये ब्रिज सेफ है या नहीं है क्या इन ब्रिजेस की कोई regular maintenance होती है या नहीं होती है इस पर नेपाल की government का क्या कहना है और क्या है वो main चीज़े जो कि इस ब्रिजेस को लेकर neglect की जा रही है जिससे आप लोगों के life जुड़ी हुई है और यही सब है आज के मारे चर्चा का विश है और आपको भी शायद कई बार इन ब्रिजेस से जाना पड़ता होगा जूले की तरह है और इसलिए इनका नाम जूला पुल होता है यह design के तोर पर कई तरह के होते हैं D-shape के होते हैं N-shape के होते हैं साथी साथ single span होते हैं या फिर multi span होते हैं single span paddy strain suspension type के bridge ऐसे bridge होते हैं जो कि दो जगह से जुड़े होते हैं और वो जूले की तरह की जो bridge होगी वो आपर बनी होगी multi span paddy strain suspension type के bridge वो bridge होते हैं जिन में बहुत सारे supports लगे होते हैं यानि कि उनमें दो से जादा pillars होंगे जो कि bridge को और जादा लंबा करते हैं यह जादा तर आपको लंबे bridges में multi span suspension bridge type के bridge होते हैं और नेपाल में जादा तर single span de-structure वाले जो bridge हैं वो बने हुए हैं यानि कि 9,767 bridge में से जादा तर single span bridge हैं क्योंकि यह दो पहाड़ियों के बीच में लग जाते हैं और दोनों की connectivity के लिए एक बहुत आसान रास्ता बन जाते हैं जिसके चलते ही यह जादा तर नेपाल में आपको देखने को मिलेंगे और यह कई दूर दराज की इलाकों में भी अच्छी connectivity देने के लिए बहुत जर सबाब देते हैं नेपाल के government officer जो की है परवेश रेगमी जो के इंजीनियर है suspension bridge department के under ministry of urban development और उनका यह कहना है कि भारत में जैसा हाथसा आम को देखने को मिला है वैसा नेपाल में देखने को नहीं मिलेगा उन्होंने का कि ऐसे bridges में हाथ्चे तभी होते हैं जब उनकी एक जादातर suspension bridges जूला पुल हैं यह करीबन 1960s के और इनका life spam यानि कि यह कब तक चलेंगे वो है 50 साल तक और आप लोग देख सकते हैं कि 1960 में बने हुए bridges अभी तक की पुराने हो चुके हैं और इनकी maintenance साथ ही साथ इनके regular check-up बहुत ज़्यादा जरूरी भी हो जाते हैं और इ लेकिन उनकी maintenance भी पता नहीं कैसी हो रही है जो की बने हुए नेपाल के bridges को लोगे आखिलकार problem है क्या तो सबसे बड़ी problem है corruption corruption ने बहुत सारी चीजों को बहुत जल्दी destroy किया है नेपाल में जो bridges construction होते हैं उनका tender दिये जाता है और जो bridge बनाते हैं वो कहीं ना कहीं उसमे घटिया सामाल लगाते हैं पैसे की budget करते हैं जिसके चलते हैं इन bridges की quality उतनी अच्छी नहीं होती है और इनको अगर 50 साल चलना होता है यो 30 साल में बोल जाते है second बड़ी problem है इनका irregular maintenance यानिका maintenance एक timely manner में किया ही नहीं जाता है अगर कोई problem आती है उनको जल्दी sort out नहीं किय जाता है धंग से इसकी देखरेक नहीं होती है और इनकी capacity के according इनको use करने के लिए भी लोग नहीं है तीसरा बड़ा factor है geographical factor नेपाल में बहुत समय तक बारिश भी होती है साथे साथ कई बार landslide होती है अर्थक्वेक आते हैं और बहुत सारी ऐसी घटना होती है तो ऐसी conditions में इन bridges में बहुत जादा नुकसान होते हैं जिनको चेक करने के लिए शायद ही कोई regularly आता है अभी हाल ही में दो तीन बार नेपाल में जैसे की earthquake आ चुका है तो क्या इन छोटे earthquake भी आने के बाद क्या इन 10,000 पुलों को निरीक्षण किया गया और वो चकाप पूरे इनके structure प lifetime होती है यानि कि कब तक ये bridge sustain करेगा कब तक ये bridge चलने वाला है और उसके बाद एक नए bridge का construction होना चाहिए लेकिन सबसे बड़ी तो दिक्कत यही है कि उस bridge को उसकी life spend खत्म होने के बाद यानि कि उसकी value खत्म होने के बाद भी उस पर चलते रहा जाता है जब तक वो तू bridge पर चले जाते हैं जिसके चलते भी बहुत सारे हाथसे होते हैं और ये bridges कमजोर हो जाते हैं हो सकता है कि वो अपनी over capacity के बाद ना तूटे लेकिन उसके बाद वो कमजोर जरूर हो जाते हैं और उनके उपर इस्तना जादा stress पढ़ता है जिसको वो जहलने के लिए नहीं ब बहुत जल्दी डिग्रेट होते हैं और तूटने की नौपत आ जाती है और बहुत बार इनसे हाथसे हो भी जाते हैं तो government तक इन चीजों को पहुचाना जरूरी है कि please इन चीजों का check-up करो क्योंकि हमारी life से जूड़ी है और आप लोग सिर्फ बैठे नहीं रह सकते हो क् सिर्फ हाथसे का ही इंतजार हम नहीं कर सकते हैं हमको पहले से मिजर्स लेने चाहिए कि ये ब्रिजेज में कोई हाथसा ना हो तो please इस वीडियो को बहुत सारे लोगों तक शेयर कीजे ताकि आपकी ही safety हो सके और ये वीडियो government officers सक्थ जरूर पहुचे तो नेपाल के लिए और ऐसे ब्रिजेज में कोई हाथसा देखने को ना मिले जो कि हमें भारत में देखने को मिला है तो ये आज का वीडियो एक eye opener वीडियो था जो कि ऐसे हाथसे उसे हमें बचा सकता है साथ ऐसे ब्रिजेज की regular maintenance को लेकर एक आवाज है तो आपको कैसी लगे वीडियो कैसी ल हमें दो क מש ही फरू इना में आवाजूस्न